Hello guys, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Today Talk के इस वीडियो में। जैसे कि मैंने आपको लास्ट वीडियो में बताया था, आर्मी पब्लिक स्कूल में पीजीटी, टीजीटी, पीआरटी रिक्रूटमेंट 2020 को लेकर उस वीडियो में मैंने आपको डिटेल से बातें बताई थी इस रिक्रूटमेंट को लेकर। इस वीडियो में मैं आपको पीजीटी, टीजीटी और पीआरटी टीचर के लिए जो आपका स्क्रीनिंग एग्जाम होने वाला है, जो एमसीक्यू टाइप एग्जाम होने वाला है, उस एग्जाम का जो syllabus है वो आपको बताने वाला हूँ। कंप्लीट syllabus मैं आपको यहाँ एक्सप्लेन करके दूंगा, तो आप वीडियो को ध्यान से ज़रूर देखिएगा। साथ ही मैं आपको इसके लिए जो बेस्ट बुक है वो भी बताने वाला हूँ। और भी बहुत सारे डाउट है जो इस वैकेंसी को लेकर, इस रिक्रूटमेंट को लेकर आपके दिमाग में है, वो सारे इस वीडियो में मैं क्लियर करने वाला हूँ। तो आप वीडियो को ध्यान से ज़रूर देखिएगा, आप एक एक पॉइंट को अंडरस्टैंड करने की कोशिश कीजिएगा। सबसे पहले एक बार इस वैकेंसी को हम एक बार फिर से देख लेते हैं। देखिए, ये वैकेंसी AWES द्वारा करवाई जाती है आर्मी पब्लिक स्कूल के लिए। तीनों तरह की पोस्ट टीचर की इसमें रहने वाली है। टोटल नंबर वो पोस्ट 8000 है, 8000 पोस्ट है। इंपॉर्टेंट डेट्स एक बार आप फिर से देख लीजिएगा। स्टार्टिंग डेट रहेगी फर्स्ट ऑफ अक्टूबर 2020 और लास्ट डेट 20 अक्टूबर 2020। फीस पेमेंट की जो लास्ट डेट है वो 20 अक्टूबर 2020 है। और एग्ज़ाम डेट की बात करें तो यहाँ पर 21 एंड 22 नवंबर को इसका एग्ज़ाम हो जाएगा, ठीक है। और यहाँ पर आप एग्ज़ाम डेट को ज़रूर नोट कीजिएगा, क्योंकि अगर आप इसके लिए अप्लाई कर रहे हो तो एग्ज़ाम डेट आपको पता होना चाहिए। साथ ही इसकी आपको प्रिपरेशन भी करनी है, तो आपको टाइम टेबल भी बनाना है कि कैसे आपको प्रिपरेशन करनी है। इसके बाद एडमिट कार्ड की बात करें तो फोर्थ ऑफ नवंबर 2020 को इसका एडमिट कार्ड आने की पॉसिबिलिटी है। रिजल्ट डेट की बात करें तो सेकेंड ऑफ दिसंबर 2020 को इसका रिजल्ट है वो डिक्लेयर कर दिया जाएगा। जो सभी प्रोसेस है इस एग्ज़ाम के और इस रिक्रूटमेंट के वो फास्ट है, जल्दी जल्दी सारा काम हो जाएगा। इसके बाद में बात करें इसकी एप्लीकेशन फ़ीस की तो 5000 यहाँ पर आपकी एप्लीकेशन फ़ीस है। जब आप अप्लाई करेंगे तो 5000 आपको पे करना पड़ेगा इसकी एप्लीकेशन फ़ीस का चार्ज। इसके बाद हम बात करें कि ये जो रिक्रूटमेंट है ये किसके द्वारा करवाई जाती है, AWES army welfare education society के द्वारा। टोटल 8000 इसमें पोस्ट रहने वाली है। अब यहाँ पर आपको समझना है कि इसका सिलेक्शन प्रोसेस क्या है। तो इस वीडियो में मैं आपको सिलेक्शन प्रोसेस में जो स्क्रीनिंग एग्जाम होने वाला उसका कंप्लीट syllabus आपको बताने वाला हूँ। उसके बाद वहाँ आपका Interview होगा, तो Interview में भी बहुत सारी इंपॉर्टेंट बातें हैं जो आपके साथ में मैं शेयर करूँगा। उसके बाद में थर्ड स्टेज आता है आपका evolution of teaching skill and computer proficiency का जो टेस्ट आपका होता है वो थर्ड स्टेज में होता है। इसके बारे में भी कुछ बात हम करेंगे आगे। और जो बेस्ट बुक है वो भी मैं आपको इस वीडियो में सजेस्ट करने वाला हूँ, तो वीडियो को ध्यान से ज़रूर देखिएगा। अब यहाँ पर हम बात कर लेते हैं एग्ज़ाम के बारे में। तो एग्ज़ाम का सिलेक्शन प्रोसेस है स्क्रीनिंग एग्ज़ाम, Interview और evolution of teaching skill and computer proficiency का आपका टेस्ट होगा।
यहाँ पर कुछ चीज़ें आपको अच्छे से समझनी है। तो यहाँ देखिए आप Exam Pattern जो है इसका Exam Pattern समझ लीजिए। Test will be conducted online in the MCQ format. MCQ format में आपका ऑनलाइन टेस्ट होगा, यानी कि कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होने वाला है सीबीटी। उसके बाद में आपका the written test will be multiple choice objective type question, objective type के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। The duration of the exam will be three hours one hundred eighty minute, एक सौ अस्सी मिनट का आपको या तीन घंटे का समय आपको दिया जाएगा। पीजीटी और टीजीटी की पोस्ट के लिए अगर आप अप्लाई करते हैं तो, अगर आप पीआरटी पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो आपको एग्जाम में 90 मिनट का टाइम दिया जाएगा। ऐसा क्यों है कि पीजीटी टीजीटी वालों को 180 मिनट का टाइम मिल रहा है और पीआरटी वालों को 90 मिनट का टाइम मिल रहा है। देखो यहाँ पर आपको समझना है कि जो पीजीटी और टीजीटी एग्ज़ाम है उसके अंदर दो पार्ट रहेंगे, part one and part A and part B, यानी कि जो आपका पेपर है वो बड़ा आएगा। और पीआरटी टेस्ट जो पोस्ट है उसका जो पेपर आने वाला है उसमें पार्ट ए रहेगा, तो आपको टाइम भी उसका हाफ ही मिलने वाला है, 90 मिनट आपको टाइम मिलेगा। इसके बाद में there will be negative marking of one fourth marks, one fourth marks की आपकी नेगेटिव मार्किंग रहने वाली है। क्वालिफाई करने के लिए आपको 50% मार्क्स लेकर आने हैं इन ईच पार्ट। अगर आप पी पीजीटी और टीजीटी पोस्ट के लिए अप्लाई करते हैं तो आपका एग्ज़ाम है उसमें part A and part B आएगा और दोनों पार्ट में आपको 50% लाना कंपलसरी है। अगर आप पीआरटी के लिए अप्लाई किया है तो पीआरटी के एग्ज़ाम में आपको पार्ट ए ही मिलेगा, पार्ट बी नहीं मिलेगा, तो पार्ट ए में आपको 50% लाना कंपलसरी है एग्ज़ाम पास करने के लिए। इसके बाद में हम बात कर लेते हैं पार्ट ए एंड बी के बारे में। तो यहाँ पर देख लीजिए आप पीजीटी एंड टीजीटी पोस्ट के लिए part A and part B दिया हुआ आएगा एग्जाम के अंदर। General awareness, mental ability, English comprehension, educational concept, methodology, inclusive education, IT से रिलेटेड 90 मिनट का टाइम दिया जाएगा और ये सभी क्वेश्चन आपसे, मतलब इन सभी टॉपिक से आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर जो आपके सब्जेक्ट है वो general awareness, mental ability, English comprehension, educational concept, methodology and inclusive education, IT से रिलेटेड क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे। पार्ट बी में आपका सब्जेक्टिव पेपर होगा, मतलब जिस सब्जेक्ट से आप अप्लाई करोगे उसी सब्जेक्ट का आपका एग्जाम होगा। इसमें भी आपको 90 मिनट का टाइम दिया जाएगा। ये जो part and A and B है ये एक साथ ही आपकी स्क्रीन पर होगा, तो आपको आप जो चॉइस करें वो पार्ट आप सोल्व कर सकते हैं। पार्ट बी को आप पहले कर सकते हैं, पार्ट ए को बाद में कर सकते हैं, आप पे डिपेंड करता है। पीआरटी वालों की बात करें तो पीआरटी का एग्ज़ाम देने वालों को यहाँ पर पार्ट वन ही मिलेगा। इसमें आपसे general awareness, mental ability, English comprehension, educational concept, methodology, inclusive education, IT से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। यहाँ पर आपको समझना है कि टीजीटी, पीजीटी और पीआरटी के लिए जो पार्ट ए होने वाला है वो सेम होगा, कोई चेंज नहीं है। बस ये है कि टीजीटी और पीजीटी वालों को सब्जेक्ट का पेपर अलग से देना पड़ेगा, ठीक है।
इसके बाद में syllabus की बात कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप कुछ चीज़ें बहुत अच्छे से समझिएगा, क्योंकि इसका जो syllabus है वो वैसे डिस्क्रिप्टिव यानी विस्तृत syllabus नहीं दिया गया है। तो यहाँ पर मैंने कुछ टीचर्स से बात की है तो उन्होंने बताया है कि आपका जो syllabus है वो इस टाइप का रहेगा। देखो, जनरल अवेयरनेस में आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे about general knowledge, general knowledge के question of surrounding society, society के बारे में, of the candidate to test the awareness about surrounding activities. तो सराउंडिंग एक्टिविटीज़ से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे कि आप कितना नॉलेज रखते हैं और आपके अवेयरनेस आप में कितनी है, जागरूकता आप में कितनी है। Question will be also include towards scientist site, scientist site है उससे भी आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे, वैज्ञानिक जो परिदृश्य होता है उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। Thinking which expected from an educated person, और क्या पूछा जाएगा कि अगर आप एक एजुकेटेड पर्सन हो तो आपकी सोच कैसी है, उससे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। So candidate should must focus on affairs about India and its adjacent countries too. तो आपको क्या करना है, देखिए आपको फोकस करना है इंडिया और इंडिया के जितने भी एडजेसेंट कंट्रीज़ है उनके ऊपर, जो भी करंट अफेयर्स, अफेयर्स अभी चल रहे हैं उनसे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। फिर scientific progress, development, national and international award से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। जो साइंटिफिक प्रोग्रेस हमने किए, वैज्ञानिक जो हमने विकास किया उससे रिलेटेड और ओवरऑल डेवलपमेंट से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। नेशनल इंटरनेशनल अवार्ड से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इंडियन लैंग्वेज से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। बुक्स जो फेमस है उनसे related, script, capital, currency, sport and athlete such as essential knowledge. जितना भी नॉलेज एसेंशियल एक टीचर को होना चाहिए, मतलब एक एजुकेटेड पर्सन को एसेंशियल जो नॉलेज होना चाहिए उससे रिलेटेड ही आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। तो आपको क्या करना है, जनरल अवेयरनेस के जितने भी टॉपिक है बेसिक, वो आपको प्रिपेयर करने हैं बहुत अच्छे से। इसके बाद में आगे आपका आ जाता है सेकंड सब्जेक्ट मेंटल एबिलिटी का। मेंटल एबिलिटी में आपसे analogies, similarities, difference, spatial visualization, spatial orientation, problem solving, analysis, judgement, decision making, visual memory, discrimination, observation, relationship concept, arithmetic reasoning, verbal and figure classification, arithmetical number series, non verbal series, coding and decoding, statement and conclusion पूछे जाएंगे। तो मेंटल एबिलिटी के जो जितने भी टॉपिक है वो यहाँ मैंने आपको बता दिया है, तो इन सभी टॉपिक्स को आप है अच्छे से प्रिपेयर कर लीजिएगा। मेंटल एबिलिटी के क्वेश्चन है वो आप कोशिश करना कि सारे अच्छे से करके आई आओ, ताकि आपके 50% का जो टारगेट है वो आराम से पूरा हो सके, क्योंकि 50% मिनिमम मार्क्स है आपको क्वालिफाई करने के लिए। तो मेंटल एबिलिटी आपकी यही रहने वाली है, डेफिनेटली आप इसी की प्रिपरेशन कर लीजिएगा। इसके बाद में है इंग्लिश कॉम्प्रीहेंशन। इंग्लिश कॉम्प्रीहेंशन में आपसे देखिए ये एक लैंग्वेज है, तो आपसे लर्निंग एंड एक्विजिशन से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे।
प्रिंसिपल ऑफ लैंग्वेज, लैंग्वेज के जितने भी प्रिंसिपल होते हैं, टीचिंग के प्रिंसिपल होते हैं, उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। Role of listening and speaking, teaching में स्पीकिंग और लिसनिंग का जो रोल होता है उससे related. Function of language, language की कौन कौन से फंक्शन होते हैं उससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। How children use it as a tool, यानी कि लैंग्वेज को एक चिल्ड्रन, एक बच्चा है वो टूल के रूप में कैसे यूज कर सकता है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछेंगे। उसके बाद में critical perspective on the role of grammar, grammar का जो रोल होता है उससे related in the learning a language for communicating ideas and verbal in written form, written form में और आपकी जो कम्युनिकेशन जो आइडियाज़ है उसके अंदर लैंग्वेज को कैसे सीखा जाता है, इससे रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। Challenge of teaching language, language अगर आप टीचिंग करवाते हैं तो आपके सामने क्या चैलेंज होते हैं। In a diverse classroom, diverse classroom में कौन कौन से चैलेंज आपको फेस करने होते हैं। लैंग्वेज डिफ़िकल्टीज़ के क्वेश्चन आपसे पूछे जाएंगे, एरर डिसऑर्डर से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। उसके बाद में लैंग्वेज स्किल से रिलेटेड, एवेल्यूटिंग से रिलेटेड, लैंग्वेज कॉम्प्रीहेंशन से रिलेटेड एंड प्रोफिशिएंसी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। और ज़्यादातर इसमें क्वेश्चन जो आपके आएंगे वो स्पीकिंग, लिसनिंग, रीडिंग और राइटिंग से रिलेटेड क्वेश्चन पूछे जाएंगे। टीचिंग लर्निंग मटेरियल से related, text book, multimedia materials, multilingual resources of the classroom, remedial teaching ETC से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा। यहाँ आपको ये समझना है कि जो इंग्लिश कॉम्प्रीहेंशन है इसके अंदर लैंग्वेज के जितने भी स्किल होते हैं, टीचिंग लैंग्वेज के जितने भी टूल होते हैं टीचिंग के, उनसे रिलेटेड आपसे क्वेश्चन बाद में एजुकेशनल कॉन्सेप्ट एंड मेथोडोलॉजी, यहाँ से देखिए आप कॉन्सेप्ट ऑफ डेवलपमेंट, डेवलपमेंट का जो कॉन्सेप्ट होता है उससे रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे।
पूछे जाएंगे।
Its relationship with learning, principle of of the development of children, यानी कि चिल्ड्रन का डेवलपमेंट होता है तो उसके अंदर कौन कौन से प्रिंसिपल काम करते हैं वो चीज़ें बतानी है। Influence of heredity and environment, environment और हेरिडिटी की जो इन्फ्लुएंसी होती है वो कितनी होती है। सोशलाइजेशन प्रोसेस होता है उसका क्या प्रभाव होता है इसके ऊपर। Social world, children, teacher, parents, peers, ये सारी चीज़ें इसमें इंक्लूड रहेगी। Concept of child centred and progressive education, उसके बाद में critical perspective of the concept of knowledge, our epistemology, social medicine and cognitive negotiability, language and thought, gender as a social constructor, उसके बाद में एजुकेशनल प्रैक्टिस, उसके बाद में individual difference among learners, understanding differences based on diversity of language, caste, gender, community से रिलेटेड आपसे क्वेश्चन पूछे जाएंगे। इसके बाद में काफ़ी सारे इसमें टॉपिक्स इंक्लूड रहते हैं, तो बेस्ट बुक में आपको सजेस्ट कर दूंगा, उससे आप कवर कर सकते हैं। इसके बाद में आपका स्टेज आ जाता है Interview का। Interview में आपको इंग्लिश में आपको Interview देना होता है। एक बात और आप समझ लीजिए, बहुत सारे बच्चे पूछते हैं कि सर जो पेपर होता है वो कौन सी लैंग्वेज में होता है, इंग्लिश और हिंदी दोनों में आता है या फिर ओनली इंग्लिश में ही आता है। तो देखिए 99% तो मैं आपको यही कहूँगा कि इसका जो पेपर है वो इंग्लिश में आएगा और जो नोटिफिकेशन है उसके अंदर लैंग्वेज के बारे में कोई भी पॉइंट मेंशन नहीं किया है। और मैंने एक दो लोगों से पूछा है तो उन्होंने यही बताया है कि इसका जो एग्ज़ाम है उसकी लैंग्वेज इंग्लिश ही रहने वाली है, मतलब आपका पेपर है वो इंग्लिश में आएगा, ठीक है। और Interview भी मैं भी आपका इंग्लिश में ही लिया जाएगा, इस बात का भी ध्यान रखिएगा, क्योंकि जो आपकी आर्मी पब्लिक स्कूल होती है उसका एक स्टैंडर्ड होता है, काफ़ी अच्छा स्टैंडर्ड होता है, तो उसके अकॉर्डिंग आपकी सारी चीज़ें इसमें होने वाली है। नेक्स्ट जो आपका स्टेज आता है evolution of teaching skill and computer proficiency. इसके अंदर देखिए जो लैंग्वेज के टीचर होंगे उनको कॉम्प्राइजिंग एसे और कॉम्प्रीहेंशन 15 मार्क्स का आपका होगा, साथ में किसमें, टीचिंग स्किल के साथ में, ठीक है। और जो कंप्यूटर से रिलेटेड टीचर होंगे या फिर जिन टीचर्स की जिन टीचर्स को कंप्यूटर पर काम करने की ज़रूरत रहेगी उनका कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट भी होगा, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं इसकी बेस्ट बुक्स की। तो यहाँ पर थ्री बुक्स मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगा। एक तो AWES लिखा हुआ ये बुक आप देख लीजिए, इसका इंटरफेस है। एक आपकी आती है सुराज 2020 की, ये टीचर्स PGT, TGT और PRT तीनों के लिए ये बुक है, तो सुराज की आप परचेज कर सकते हैं। इसके अंदर पार्ट ए कंप्लीट आपको सॉल्यूशन इसके अंदर मिल जाएगा, तो यहाँ से आप पार्ट ए की अच्छी प्रिपरेशन कर सकते हैं। एक आपकी बुक आती है चंद्रेश अग्रवाल की, तो ये भी आर्मी पब्लिक स्कूल के PRT exam के लिए अच्छी बुक है। तो आप इन तीनों में से कोई भी बुक है वो परचेज कर सकते हैं। परचेज़ करने से पहले एक बार बुक्स को आप थोड़ा ज़रूर ध्यान से देख लीजिएगा, लैंग्वेज कैसी है और टॉपिक्स कौन से कौन कौन से इसमें इंक्लूडेड है, वो सारी चीज़ें आप ज़रूर चेक कर लीजिएगा। ये नहीं कि आप मेरे कहने से परचेज़ करके और बाद में सोचो कि सर ने बताया और ये गलत, मतलब जो बुक है वो मैंने परचेज़ कर ली, ऐसा नहीं है। आप एक बार ज़रूर चेक कर लीजिएगा। जो बेसिक जो बुक है, जो बेस्ट बुक है मार्केट में अवेलेबल होती है, तो ये थ्री बुक्स है, तो इनमें से आप कोई सी भी परचेज़ कर सकते हैं। तो ये था आज का वीडियो। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करना और कमेंट करके ज़रूर बताना कोई भी डाउट हो तो। साथ ही चैनल पर अगर आप नए हो तो हो सके तो आप इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि नेक्स्ट नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए।